मेरा सोलह साल का देवर मेरे शौहर के काम पर जाते ही मेरी शादी की वीडियो मुझसे मांगता और कहता कि भाभी पेन ड्राइव दे दो, मैं टीवी पर लगाकर देखूंगा। मैं उसे दे देती, फिर वह अपना कमरा लॉक कर लेता। एक घंटे के बाद वो मुझे पेन ड्राइव वापस करता और साथ ही मुझे पाँच हज़ार रुपये भी देता। इस बात से अब मुझे उस पर शक होने लगा था कि उसके पास इतने पैसे कहाँ से आ रहे हैं। इसलिए एक दिन पेन ड्राइव देने के बाद मैं उसके कमरे में छुप गई, पर जैसे ही उसने टीवी पर पेन ड्राइव लगाई, मेरे तो होश ही उड़ गए, क्योंकि टीवी पर तो मेरी ही फिल्म। रात के तकरीबन नौ बजे थे। जैसे ही एक खबरों वाला चैनल लगाया गया तो वहाँ कोई टीवी प्रोग्राम चल रहा था, जिसमें भाभी और देवर आपस में मिलकर बेचारे शौहर को धोखा दे रहे होते हैं। मैंने एक और चैनल लगाया तो लगभग वहाँ भी ऐसा ही कुछ चल रहा था। मैंने बड़बड़ाते हुए टीवी बंद कर दिया कि आजकल के टीवी प्रोग्राम में तो इन्हें देवर भाभी और ननद भाभी के अलावा और कुछ मिलता ही नहीं लगाने को, बस हर तरफ देवर और भाभी के चर्चे होते हैं। मैं इस हिसाब से खुशकिस्मत थी कि मेरा देवर सोलह साल का था और मेरा बहुत ख्याल रखता था। अभी मैंने टीवी बंद किया ही था कि तभी मेरी नज़र दीवार पर लगी घड़ी पर गई। रात के तकरीबन नौ बज रहे थे। अब तक तो मेरे पति को आ जाना चाहिए था। पाँच बजे दफ्तर से उनकी छुट्टी हो जाती थी और वो छः बजे तक आ जाते थे, मगर आज तो तीन घंटे ज़्यादा हो गए थे और वो अभी तक नहीं आए थे। उन्हीं का इंतज़ार करते करते ही मैं टीवी लगाकर बैठ गई थी ताकि मेरा थोड़ा वक्त कट जाए, मगर जब नौ बज गए तो मैं बुरी तरह से घबरा गई थी कि मेरे शौहर को क्या हुआ, कहीं उनके साथ कुछ बुरा तो नहीं हो गया, वो फ़ोन भी तो नहीं उठा रहे थे। आखिर मैं अपने इकलौते देवर के कमरे में चली गई। वो उस वक्त सो रहा था। मैंने उसे जगाया और कहा कि जाओ अपने भाई का पता करो, वो अभी तक आए क्यों नहीं हैं। अभी मैं उससे ये कह ही रही थी कि तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। मैं तुरंत ही भाग कर गई और दरवाज़ा खोला तो सामने मेरे शौहर ही खड़े थे। मैं उनका हाल चाल पूछने ही लगी थी कि तभी मेरी नज़र उनके बराबर में खड़ी एक लड़की पर पड़ी और उसको देखकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई थी, क्योंकि वो मेरी सौतन ले आए थे, मतलब दूसरी शादी करके आए थे। मैंने रोते हुए अपने सीने पर हाथ रखा और सोचा कि ये मैं क्या देख रही हूँ, उन्होंने ऐसा क्यों किया था। हमारी खुशखबर शादीशुदा ज़िंदगी को चार साल गुजर गए थे और बस हमें एक औलाद की ही कमी थी, लेकिन मेरे पति ने कभी इस बात का मुझे ताना तो नहीं दिया था और वो आज अचानक से उन्होंने शादी कर ली। मैंने चिल्लाते हुए पूछा, आपने ये क्यों किया? अगर औलाद की इतनी ही चाहत थी तो मुझे पहले क्यों नहीं बताया कि मैं दूसरी शादी करने वाला हूँ? मुझे छुप कर धोखा देने की क्या ज़रूरत थी?
मेरे पति ने भी गुस्से से कहा कि मैंने औलाद की वजह से शादी नहीं की है, बल्कि तुम्हारी गलत हरकतों की वजह से की है। मैं उनकी ये बात सुनकर दंग रह गई कि कौन सी हरकतें मैंने ऐसी कर दी हैं। मैं तो हमेशा अपने पति की वफादार रही हूँ। मेरे पति ने तुरंत अपनी जेब से मोबाइल निकाल कर मेरे सामने रखा और कहने लगे, ये देखो, अपनी आंखों से देखो, मुझसे पहले आखिर तुम कितने मर्दों के साथ। इतना कहकर वो चुप हो गए और मुझे बहुत बेगैरती की नज़र से देखने लगे। मैंने उनका मोबाइल देखा तो मैं चौंक गई, क्योंकि वहाँ मेरी ही वीडियो थी जिसमें मैं किसी और आदमी के साथ। ये सब देखते देखते मैं समझ गई कि ये क्या हुआ है। मैं आज से चार साल पहले की बातें याद करने लगी, जब मैं शादी करके इस घर में आई थी। मेरा नाम फातिमा है। मैं अपने पिता की तीसरी बेटी थी। हम कुल आठ बहनें थीं और हमारा कोई भाई भी नहीं था। मेरे घर में सिर्फ एक अकेले मेरे पापा ही कमाने वाले थे और बाकी सब खाने वाले, तो बड़ी ही मुश्किल से हमारा गुजारा हो रहा था। पापा ने बेटे की ख्वाहिश में बेटियों की लाइन लगा दी थी और अब उनकी शादी की फ़िक्र में पापा वक्त से पहले ही बूढ़े हो रहे थे। मेरी बड़ी बहन ने छोटी सी उम्र में ही घर के कामकाज सीखने शुरू कर दिए थे और मेरी अम्मी वो सिलाई सीखकर पापा के बोझ को थोड़ा कम करने की कोशिश करने में लगी थीं। दूसरे नंबर वाली दीदी ने भी सिलाई सीखकर लोगों के कपड़े सीने शुरू कर दिए। अम्मा और पापा को मुझसे भी ये उम्मीद थी कि मैं भी कोई ऐसा हुनर सीख कर काम करूं, मगर मैं शुरू से ही बीमार रहती थी। मुझे अपने घर का माहौल कभी पसंद ही नहीं आया था, जहां अपनी ख्वाहिशें मारनी पड़ती हैं और एक एक चीज़ के लिए तरसना पड़ता था। मैं अपनी बहनों के मुताबिक थोड़ी गोरी चिट्ठी थी और मुझे इस बात का पूरा पूरा एहसास था। मैं अपनी माँ और बहनों की तरह एक गरीब घर से दूसरे गरीब घर में हरगिज़ नहीं जाना चाहती थी। मैंने अपनी माँ से साफ कह दिया था कि मैं किसी अमीर घर में शादी करूंगी या फिर किसी ऐसे घर में जहां लोग ज़्यादा ना हों और मैं रानी बनकर राज करूं। किस्मत ने जल्द ही मुझे ये मौका भी दे दिया और मेरी मुलाकात आफताब से हो गई। मैं अपनी सहेली की शादी में गई थी और वह मेरी दोस्त के बाबा का रिश्तेदार था और उसकी खूबसूरत पर्सनालिटी के पीछे बहुत लड़कियां थीं, मगर मैंने अपनी सहेली से साफ कह दिया था कि तुम मेरी उससे बात करवाओ। कुछ दिन के बाद अपनी सहेली के जरिए मेरी आफताब से बातचीत शुरू हुई तो मालूम हुआ कि वह अकेला है, उसके माँ बाप नहीं है और वो अपने छोटे भाई के साथ में ही रहता है और उसकी बहुत अच्छी जगह नौकरी भी है। मैंने सोचा मुझे इससे बढ़कर फिर कोई अच्छा रिश्ता नहीं मिलेगा। यूँ मेरी सहेली ने उसको मेरे लिए तैयार करके हमारे घर रिश्ता लेने भेज दिया। उसका छोटा भाई भी उसके साथ था।
मुझे वह छोटा सा लड़का जो मेरा देवर बनने वाला था बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, क्योंकि उसकी शक्ल पर साफ नज़र आ रहा था कि वो अपने भाई की शादी से खुश नहीं है। मैंने सोचा बच्चा है, इसे प्यार से पेश आऊँगी तो वो मान जाएगा। फिर मेरी शादी हो गई। अभी मेरा शौहर कमरे में आया ही था कि उसके भाई की चीख सुनाई दी। हम भागकर तुरंत ही बाहर गए तो वो सीढ़ियों से गिरकर चोट लगवाए बैठा था। मेरा पति उसे अपने कमरे में ही ले आया और बाकी की सारी रात वह अपने भाई के साथ ही सोया रहा। मुझे समझ में आ रहा था कि वो लड़का अपने भाई की शादी से खुश नहीं है। उसे अपना भाई शेयर करना बर्दाश्त ही नहीं हो रहा था। थोड़ा थोड़ा मेरे पति को भी ये बात समझ में आ गई थी, मगर उन्होंने मुझे समझाया कि वो अभी छोटा बच्चा है, तुम इसे प्यार से हैंडल करोगी तो वो तुम्हारे साथ ठीक हो जाएगा। पर मैंने पूरे दो साल अपने देवर के नखरे उठाने की कोशिश की कि वह मुझे कबूल कर ले, मगर वो तो उल्टा अपने भाई से मेरी उल्टी सीधी शिकायतें करने लगता और मुझे डांट पड़वाता रहता था। मैंने भी अब सोच लिया था कि बस अब बहुत अच्छा बनकर मैंने देख लिया, अब इसे मैं किसी भी तरह से इस घर से निकलवा कर ही रहूँगी। मैंने भी अपने पति के कान भरने शुरू कर दिए कि आपका भाई जो है उसकी दोस्ती अपनी उम्र के बड़े लड़कों से होने लगी है। कल मैंने उसे सिगरेट पीते हुए भी देखा था। मैंने खुद ही सिगरेट की एक डिब्बी उसके स्कूल बैग में छुपा दी और मेरे पति ने जब चेक करने की खातिर उसका स्कूल बैग खोला तो उसमें से सिगरेट की वो डिब्बी निकली। फिर मेरे पति गुस्से से अपने भाई के कमरे में गए और उसे खींचकर मेरे पास ले आए और पूछने लगे कि ये बेहुदा हरकत क्यों की है तुमने। वो बहुत कहता रहा कि ये मेरी नहीं है, मगर मेरे पति ने उसकी एक भी नहीं मानी और फिर मेरे कहने पर उसे घर से दूर बोर्डिंग स्कूल में दाखिला करवा दिया। वो रोता रहा, लेकिन उसकी अच्छी संगत और बेहतर संभावनाओं की खातिर मेरे पति ने उसे घर से दूर भिजवा दिया। वो दो साल से वहीं था और मेरी ज़िंदगी तो जैसे जन्नत ही बन गई थी। कोई परेशानी और कोई झंझट नहीं थी, बस सुकून ही सुकून था। मैं बहुत खुश थी कि अब वो पाँच साल वहीं रहेगा। शुरू में तो उसने छुट्टियों में भी घर आने से मना कर दिया था। मैं भी बहुत खुश थी कि अच्छा है, चंद दिन भी ना आए। वो मुझे उम्मीद थी कि अगले साल भी अब नहीं आएगा, मगर मेरी उम्मीदों पर उस वक्त पानी फिर गया जब वो इस बार की छुट्टियों में घर आ गया। मैंने पूरे दो साल बाद उसे देखा था। उसका तो कद ही निकल आया था और सोलह साल का तो वो कहीं से भी नहीं लगता था। वो अपनी उम्र से दो बरस और भी ज़्यादा बड़ा ही लगता था। मुझे मालूम था कि अब की बार वो घर आया है तो ज़रूर फिर से मेरे खिलाफ कोई साजिश रचेगा, पर अपने भाई को मेरे खिलाफ करने की कोशिश भी करेगा। मगर मैं उस वक्त हक्का बक्का रह गई जब उसने मुझे अपने पिछले रवैये की माफ़ी मांगी।
वो अब बहुत ज़्यादा सुलझ गया था और पहले की तरह बदतमीजी और साजिशें भी नहीं कर रहा था। ज़्यादातर वो अपने कमरे में ही समय अपना गुजारता रहता था और खाना हम दोनों के साथ मिलकर ही खाता था। मेरे पति भी उसकी बदलती हुई आदत से बहुत खुश हुए थे। एक दिन मेरे शौहर काम पर गए तो उसके बाद मेरा देवर मुझसे कहने लगा कि भाभी, आप अपनी शादी की वीडियो ज़रा मुझे दीजिएगा, वो मुझे देखनी है। उस वक्त तो मैंने देखी नहीं, अब मेरा दिल कर रहा है कि मैं उसे देखूं। मैंने कहा वो तो पेन ड्राइव में है। तो वो कहने लगा हाँ तो आप पेन ड्राइव ही दे दीजिए, मैं उसे टीवी पर लगा कर देख लूँगा। मुझे भला क्या ऐतराज़ हो सकता था। मैं अपने कमरे में गई और पेन ड्राइव लाकर मैंने उसे दे दी। उसने मुझे पेन ड्राइव ले ली और अपने कमरे को लॉक लगा लिया। मुझे कुछ समझ ना आया कि भला इसमें कमरे को लॉक लगाना क्या ज़रूरी था, मगर मैं इन सब बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही थी और अपने कामों में लगी रही। एक घंटे के बाद वो अपने कमरे से बाहर निकल आया और मुझे पेन ड्राइव देकर शुक्रिया कहा और साथ ही पाँच हज़ार रुपये भी मुझे हाथ में पकड़ा दिए। मैंने हैरानी से पूछा कि ये किस लिए? तो कहने लगा आप मेरी भाभी हैं इसलिए। और इतना कहकर वह अपने कमरे में वापस चला गया, क्योंकि मैं तो दंग रह गई थी कि ये लड़का इस कदर बदल गया है। अक्सर अब वह शाम का खाना बनाने में भी मेरी मदद कर देता था। अब मेरा दिल भी उससे साफ होने लगा था कि अच्छा लड़का है, वैसे भी दो महीने की ही तो छुट्टियों पर घर आया है, बाद में वो चला जाएगा। अगले दिन फिर से मेरे पति के काम पर जाने के बाद मेरे देवर ने मुझे पेन ड्राइव मांगी। मैंने हैरानी से उससे पूछा कल तुम्हें दी तो थी? तो वो कहने लगा भाभी एक घंटे में कहाँ पूरी देखी जाती है, मेरे पास सिर्फ एक घंटा ही होता है, बाकी के वक्त मुझे पढ़ाई करनी होती है, इसलिए रोज़ थोड़ी थोड़ी करके देखूंगा। उसे रोज़ भी उसने अपना कमरा लॉक करके वो बैठा रहा और एक घंटे के बाद पेन ड्राइव मुझे वापस कर दी और साथ ही फिर से पाँच हज़ार रुपये भी दिए। मैंने उसे देखते हुए बेहद हैरानी से कहा कि कल ही तो तुमने मुझे पैसे दिए थे, फिर अब फिर से मुझे ये पैसे क्यों दे रहे हो? तो वो मुझसे कहने लगा कि ये पैसे आपके लिए हैं भाभी, क्योंकि आप मेरा इतना ख्याल रखती हैं, मेरी इतनी परवाह करती हैं, ये इसका इनाम है, इसलिए आप रख लीजिए। ये भाई के ही पैसे हैं जो उन्होंने मुझे दिए थे। अब अगर आप भाई को बता देंगी तो वो फिर से आपसे लेकर मुझे दोबारा दे देंगे, इसलिए भाई को सोच समझ कर बताइएगा। मेरे शौहर ने मेरे लिए कभी कोई कमी नहीं छोड़ी थी, मगर उसके बावजूद मैं लालच में आ गई। वो रोज़ाना ऐसा ही करता, मेरे शौहर के काम पर जाने के बाद पेन ड्राइव मांगता और फिर कमरा लॉक कर लेता और एक घंटे के बाद पेन ड्राइव के साथ में पाँच हज़ार रुपये भी देता और कहता था भाभी इन पैसों को संभालती जाइए और जब बहुत सारे इकट्ठे हो जाएं तो फिर शॉपिंग पर जाइएगा। मैं कभी कभी शक में पड़ जाती कि इतने पैसे आखिर इसके पास आ कहाँ से रहे हैं। मेरा शौहर इतना भी मेहरबान नहीं है कि उसे हर रोज़ पाँच हज़ार रुपये जेब खर्ची के लिए दे दे। फिर कौन देता है आखिर इतने पैसे? एक दो बार मैंने उसे एटीएम कार्ड जेब में डालकर बाहर जाते हुए भी देखा था। शायद उसने अपना कोई अकाउंट बना लिया था या फिर वो मेरे पति के अकाउंट से पैसे निकाल रहा था। मेरी समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि अगर पैसे मेरे पति के अकाउंट से निकल रहे होते तो मेरे पति को तो पता चल जाता ना। अब मुझे उसका कमरा लॉक करके शादी की वीडियो देखना भी शक में डाल रहा था कि कमरा बंद करने की इसमें आखिर ज़रूरत ही क्या बनती है। मैंने एक दो बार कमरा खुलवाने की कोशिश भी की, मगर उसने दरवाज़ा बिल्कुल भी नहीं खोला और पूरे एक घंटे के बाद ही जब दरवाज़ा खोला तो कहने लगा कि भाभी, जब मैं कमरा बंद किए होता हूँ तो आप बार बार दस्तक ना दिया करें, मैं बहुत ज़रूरी काम में बिज़ी होता हूँ। अब तो मेरा शक यकीन में बदल गया कि कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है। आखिर ये करता क्या है कमरे में? और सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये पैसे इसके पास आते कहाँ से हैं कि रोज़ ये पाँच हज़ार रुपये मुझे दे देता है। मैंने फैसला कर लिया कि मुझे मालूम करना ही होगा कि ये सारा चक्कर क्या है, आखिर ये मुझसे क्या छुपा रहा है। अगले दिन शाम के वक्त वो जब घर से बाहर निकला तो मैं भी उसके पीछे पीछे ही गई ताकि मैं देख सकूं कि आखिर ये जा कहाँ पर रहा है। वो बैंक गया था। मैंने उसे बैंक में जाते हुए देखा तो मैं हैरान रह गई कि इसमें तो मेरे पति का अकाउंट ही नहीं है, फिर ये यहाँ पर क्या कर रहा है। इसकी तो उम्र भी अभी इतनी नहीं कि इसका अपना अकाउंट बना हुआ हो, और अगर बना भी हो तो वह कौन सा कमाता है जो इस तरह ये यहाँ से पैसे निकलवाए। वो बैंक से सीधा घर आया था और आते ही अपने कमरे में चला गया और कुछ देर बाद पेन ड्राइव लेकर अपने कमरे में आ गया। मैं कमरे के बंद दरवाजे से कान लगाए शादी की वीडियो को सुनने की कोशिश कर रही थी। शादी की वीडियो में बैकग्राउंड म्यूज़िक तेज भी होता है। अगर वो वीडियो देख भी रहा था तो फिर म्यूज़िक की आवाज़ भी आनी चाहिए थी, मगर कमरे के अंदर सन्नाटा था, जैसे कोई कमरे में है भी या नहीं। अब तो मैं पक्का फैसला कर लिया था कि मुझे खुद अंदर जाकर देखना होगा कि वो करता क्या है। मैंने फिर प्लान बनाया कि अब मुझे क्या करना है। अगले दिन जैसे ही उसने मुझसे शादी की वीडियो मांगी, मैंने उसे पेन ड्राइव दे दी। इससे पहले कि वो अपने कमरे में जाकर बंद होता, मैंने कहा, मेरी आज तबीयत ठीक ही नहीं है, मैं सोने जा रही हूँ, जब उठूंगी तब पेन ड्राइव दे देना। वो कहने लगा, ठीक है भाभी। मैंने कहा, अच्छा जाओ, जरा बाहर देखो कौन है, दरवाजे पर दस्तक हुई है। वो जैसे ही बाहर वाले गेट की तरफ बढ़ा, मैं जल्दी से उसके कमरे में आ गई और सोफे के पीछे छुप गई। उसने आवाज़ दी, भाभी, गेट पर तो कोई भी नहीं था। और फिर अपने कमरे में आकर उसने दरवाज़ा लॉक कर लिया।
मैं ऊपर होकर देखने लगी कि वो अब क्या करने वाला है। उसने अपना कंप्यूटर खोला और पेन ड्राइव टीवी पर लगा दी। कुछ देर वो अपने कंप्यूटर पर लगा रहा और फिर टीवी पर एक शादी की वीडियो चलने लगी। उस वीडियो को देखकर तो मेरे होश उड़ गए थे, क्योंकि वहाँ टीवी पर दुल्हन मैं ही नज़र आ रही थी, लेकिन बाकी सब कुछ अलग था और रिश्तेदार भी कोई और ही थे। शादी का सारा सेटअप भी कुछ और ही था। मेरे होश उड़ गए थे कि यह आखिर कर क्या रहा है। ये कैसे मुमकिन है कि मैं इस तरह किसी और वीडियो में हूँ। मैं इस वक्त अपनी जगह छोड़ गई और उसकी तरफ जाकर गुस्से से मैंने देखा। मुझे अपने कमरे में देखकर वो बुरी तरह से घबरा गया। उसे जैसे बिल्कुल उम्मीद ही नहीं थी कि मैं उसके कमरे में आ जाऊंगी और वह हकलाकर मुझसे पूछने लगा, भाभी आप यहाँ मेरे कमरे में? मैंने कहा, हाँ तुम्हारे कमरे में, क्योंकि मुझे शक हो रहा था कि तुम अपने कमरे में एक घंटा लॉक लगाकर आखिर करते क्या हो, इसीलिए आज मैं यहाँ छुप गई थी ताकि मैं देख सकूं, और मैंने देख भी लिया है। मैंने टीवी की तरफ इशारा करते हुए कहा। मैंने कहा, ये क्या चल रहा है, आखिर ये क्या ड्रामा है, मुझे जल्दी से बताओ वरना मैं अभी तुम्हारे भाई को कॉल करके बुला लूँगी। तो जो वो जल्दी से कहने लगा, नहीं नहीं भाभी, भाई को मत बुलाइएगा, मैं आपको सब सच सच बताता हूँ। असल में मैं वीडियो एडिटिंग सीख रहा हूँ। भाई को और आपको सिर्फ इसलिए नहीं बताया क्योंकि भाई गुस्सा करते हैं कि पहले पढ़ाई तो पूरी कर लो। वहाँ बोर्डिंग स्कूल में बहुत से लड़के एडिटिंग करते थे, तो उनकी तरह देख देख कर मुझे भी शौक होने लगा और फिर मैं भी सीखने लग गया। हम लोग सिर्फ शौकिया तौर पर ये कर, काम करते थे, मगर फिर वीडियो एडिटिंग के प्रोजेक्ट मिलने लगे और हमें इसके बदले पैसे भी मिलने लगे। मैंने कहा, वो सब तो ठीक है, पहले तुम मुझे ये बताओ कि मेरी शादी की वीडियो क्यों मांगते थे, तुम उसे भी एडिट कर रहे थे कर रहे थे ना? तो कहने लगा, भाभी मैं ज़्यादा कुछ नहीं कर रहा था, बस दूल्हा और दुल्हन के चेहरे बदल रहा था। मुझे शादी की वीडियो एडिट करने का प्रोजेक्ट मिला हुआ है। काम बस इतना था कि किसी भी शादी की वीडियो एडिट करके उसमें दूल्हा दुल्हन के चेहरे बदल देना। मैं बस यही कर रहा था। आपकी शादी की वीडियो एडिट करके थोड़ी बहुत तब्दीली करके नई वीडियो बना लेता था और वहाँ से सारे पैसे मिलते थे, जिनमें से आधे मैं आपको दे देता हूँ। अभी आप जो देख रही हैं टीवी पर, इसमें से मैंने सब कुछ तब्दील कर दिया है, बस आपकी जगह किसी और दुल्हन का चेहरा लगाना है, फिर ये तैयार हो जाएगी। मैं कुछ कुछ समझ रही थी, लेकिन कुछ ऐसा था जो मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आ रहा था। वो कहने लगा, भाभी इसमें कुछ गलत नहीं है ना, ना ही मैं कोई गलत काम कर रहा हूँ। लोग इतनी महंगी महंगी शादी की वीडियो नहीं बनवाते क्योंकि फोटोग्राफर्स और मूवी मेकर लाखों रुपए लेते हैं, इसलिए दस पंद्रह हज़ार रुपए देकर वो किसी की भी शादी की वीडियो में अपने चेहरे फिट करवा लेते हैं। मेरे पास तो किसी की शादी की वीडियो नहीं थी आपकी शादी का ख्याल आया तो मैंने सोचा कि आपसे वीडियो ले लेता हूँ। प्लीज़ आप भाई को मत बताइएगा, वो डांटेंगे कि पढ़ाई किया करो, जबकि मैं पढ़ाई भी तो करता हूँ। अकाउंट भी किसी और के नाम पर है, मगर मैं इस्तेमाल करता हूँ। मैं उसकी सारी बातें सुनकर बाहर आ गई। जो कुछ भी वो बता रहा था वह सब कुछ टीवी स्क्रीन पर मुझे नज़र आ रहा था और उस मेरी जगह किसी और दुल्हन का चेहरा एडिट करके मुझे दिखाया भी था और तसल्ली करवाई थी। रोज़ के पाँच हज़ार रुपये मिल रहे थे, मुझे और क्या चाहिए था, जबकि मेरा तो कोई नुकसान भी नहीं हो रहा था। मेरे दिमाग को तो तसल्ली थी, मगर ना जाने क्यों, लेकिन मेरे दिल को तसल्ली नहीं मिल रही थी। कुछ गलत होने का खटका दिल को बार बार सता रहा था। यूं ही फिर धीरे धीरे दिन गुजरने लगे। मैंने नोटिस किया कि अब ना जाने क्यों, लेकिन मेरे पति का रवैया कुछ बदलने लगा था। अब वो मुझसे बात भी नहीं करते थे, काम से आते और फिर सो जाते थे। मैंने सोचा कि शायद काम का प्रेशर होगा, इसलिए ज़्यादा सीरियस ना लूँ। मगर अब पति के साथ खड़ी उसकी दूसरी बीवी को देखकर मैं हक्का बक्का रह गई। मेरे पति ने मेरे सामने मोबाइल निकाला और कहा, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी कि तुम मुझसे पहले भी शादीशुदा रह चुकी होगी। मुझे तुम्हारी पहली शादी के सारे सबूत मिल चुके हैं। मैंने मोबाइल में वीडियो देखी तो कदमों तले से मेरे ज़मीन ही निकल गई थी। ये तो वही वीडियो थे जो उस दिन देवर के कमरे में मैंने देखी थी, जिसे वो एडिट कर रहा था। मेरे पति के मोबाइल में एक शादी की सारी वीडियोस थी, जिसमें दुल्हन बनी मैं बैठी हुई थी और वह उसे किसी अनजान नंबर से सेंड हुई थी। मैं रोते हुए बोली कि ये मैं नहीं हूँ, ये आपके भाई ने एडिटिंग की है, ये उसी का काम है। वह रोज़ मुझसे शादी की वीडियो मांगता था और उसी ने मेरे साथ ये किया है, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। मेरे शौहर ने मेरे देवर को बुलाया तो वो आकर सिरे से ही मुकर गया और कहने लगा, मैंने कुछ भी नहीं किया है, मुझे तो वीडियो बनाना तक नहीं आता है, मैं ये सब कैसे करूँगा। मैं तो उसकी बात सुनकर सन्नाटे में ही आ गई थी। उसने कैसे एकदम से रंग बदला था। मैंने अपने पति को यकीन दिलाने की बहुत कोशिश की, ये तस्वीरें, ये वीडियो सब झूठ है, आप सुबह मोहल्ले में जाकर किसी से भी पूछ लीजिएगा, इस वीडियो का भी आप मालूम करवा लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि ये सब नकली है। मेरा पति कहने लगा, ठीक है, मैं सुबह सब पता करवाऊंगा, अगर तुम सच्ची निकली तो फिर तो ठीक है, वरना मेरे घर में तुम्हारे लिए अब से कोई जगह नहीं होगी। वो अपनी दूसरी बीवी को लेकर कमरे में चला गया। मैं अपने देवर की तरफ दुख से देखकर पूछा, क्यों क्यों किया तुमने मेरे साथ ये सब? वो कहने लगा, और आपने क्या किया था, वो भूल गई?
मैं अपने भाई से कितना प्यार करता था, मगर आपने भाई के दिल में मेरे खिलाफ चुगली भर दी और मुझे घर से निकलवा दिया। मेरे दिल में तो आपके खिलाफ तब से ही नफरत पैदा हो गई थी। इतना शुक्र है कि मुझे एडिटिंग आती थी। मैंने कहा, तुम क्या समझते हो, एक नकली वीडियो बनाकर तुम मुझे मेरे पति की ज़िंदगी से निकलवा दोगे? सुबह जब वह तहकीकात करेंगे तो सब कुछ उनके सामने आ जाएगा। मेरी बात सुनकर वो हंसने लगा, बोला, मैं जानता हूँ कि सब कुछ उनके सामने आएगा। इसके बाद मेरा भाई आपसे माफ़ी भी मांगेगा, मगर एक काम जो वह कभी नहीं करेगा वो है अपनी दूसरी बीवी को छोड़ देना। मेरा भाई इतना अच्छा है कि वो दूसरी भाभी की ज़िंदगी तबाह नहीं करेगा। फिर आप भी इस तकलीफ़ से गुजरेंगी जिससे मैं गुजरा था। आपको भी भाई को शेयर करना पड़ेगा। और हाँ, जो पैसे मैं आपको देता रहा हूँ ना, तो वो आपके ही अकाउंट से किसी और बैंक के ज़रिए मैं निकलवाता रहा हूँ। मैंने रोते हुए कहा, तुम्हारी इतनी उम्र नहीं जितनी बड़ी तुमने साजिश रची है। वो कहने लगा, भाभी बोर्डिंग स्कूल में भी तो वैसे आपने ही भेजा था, मैं ये सब कुछ वहीं से सीख कर आया हूँ। मैं तो मासूम था, मुझे इस हद तक आप ही लेकर आई हैं। मेरी तो छुट्टियाँ ख़त्म हो गई हैं, मैं कल चला जाऊँगा। कल को अगर भाई को मालूम हो भी जाए कि ये सब कुछ मैंने ही किया है तो क्या होगा? वो नाराज़ हो जाएंगे। लेकिन आखिर कितने अरसे तक नाराज़ रहेंगे? आखिर हूँ तो मैं उनका ही खून, एक ना एक दिन तो वो मुझे माफ़ कर ही देंगे और आपसे भी माफ़ी मांग लेंगे। मगर आपका तो नुकसान हो गया ना, अब आपको भी भाई को शेयर करना पड़ेगा। ये कहकर वो वापस चला गया था। उसने जैसा कहा था बिल्कुल वैसा ही हुआ। मेरे पति को सच्चाई पता चल गई। उसने मुझसे माफ़ी मांगी, लेकिन अपने जज्बाती फैसलों के पेश आते उसने दूसरी शादी तो कर ही ली थी और उस लड़की को वह तलाक भी नहीं दे सकता था, क्योंकि उसका इस सब में कोई भी कसूर नहीं था। मेरे देवर ने ठीक कहा था, अब मुझे सारी ज़िंदगी अपने शौहर को शेयर करना पड़ता है। वह मुझसे अपना बदला ले चुका था और मेरे पास अब पछताने के सिवा कुछ भी नहीं था। इसलिए कहते हैं ना कि किसी के साथ अगर बुरा करोगे तो आपके साथ भी बुरा ही होगा। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ इस कहानी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके मेरे चैनल को सपोर्ट करें।